गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 24 अक्टूबर 2020 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे। तो जिन लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम चैनल जाकर ज्वाइन कर लेना। इस तरह से न्यूज़ को मैं हाईलाइट करके वहाँ पे डाल देता हूँ। तो अगर आप पहले न्यूज़ पढ़ लेंगे उसके बाद हमारा एनालिसिस सुनेंगे तो आपको अधिक फ़ायदा होगा, राइट। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जिन लोगों ने नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को निश्चित तौर पे लाइक कर दें और अपने कलीग के साथ, दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दें। देखो आज 24 अक्टूबर है। 24 अक्टूबर फेमस क्यों है कि 24 अक्टूबर 1945 को ही यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी। तो आज यूएन डे मनाया जाता है 24 अक्टूबर को, राइट। देखो फर्स्ट पेज पे जो न्यूज़ मुझे डिस्कस करना है वो न्यूज़ है पाकिस्तान को आतंकी सरगनाओं के खिलाफ कार्रवाई करनी ही होगी। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि मैं डिस्कस कर रहा हूं लगातार आपके साथ कि एफ ए टी एफ की मीटिंग होने वाली है। 21 से लेकर के 23 अक्टूबर के बीच में एफ ए टी एफ की मीटिंग थी। कहाँ पे? पेरिस में यह मीटिंग आयोजित की गई थी। और पेरिस में जो मीटिंग आयोजित की गई थी उसके बाद डिसीजन लिया गया कि पाकिस्तान को एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा जाएगा। ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि एफ ए टी एफ को, एफ ए टी एफ में कहा गया कि पाकिस्तान सरकार को एफ ए टी एफ के तहत 27 कार्य सौंपे गए थे। 27 कार्य सौंपे गए थे। इन सभी कार्यों को अगर पाकिस्तान कर लेती तो उसे ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल दिया जाता। इन 27 में 21 कार्यों को उन्होंने किया है। 21 पॉइंट पे पाकिस्तान सरकार ने काम किया है। 6 महत्वपूर्ण पॉइंट पे पाकिस्तान सरकार ने काम नहीं किया है, इसलिए पाकिस्तान को अभी भी यूनाइट, एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है। अगली मीटिंग जो एफ ए टी एफ की होगी, एफ ए टी एफ के द्वारा कहा गया है कि तब तक ये 6 काम जो बचा हुआ है इसे भी आप कर लीजिए, तभी जाकर के आपको एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकाला जाएगा। साथ ही साथ एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मैं डिस्कस कर देता हूँ कि एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकलने के लिए 12 सदस्यों का साथ होना ज़रूरी है। 12 देशों की सहमति के साथ आप एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकल सकते हैं। और एफ ए टी एफ की ब्लैक लिस्ट में जाने के लिए तीन सदस्यों का सहयोग, तीन सदस्यों के सहयोग जरूरी है ब्लैक लिस्ट से बचने के लिए। तो पाकिस्तान एफ ए टी एफ की ब्लैक लिस्ट से जो बच जाता है उसका कारण 3 देश है। एक तो चीन है, चीन पाकिस्तान का सपोर्ट कर देता है। दूसरा है टर्की, तुर्की पाकिस्तान का सपोर्ट कर देता है। और तीसरा है मलेशिया। ये 3 देश एफ ए टी एफ के सदस्य हैं और ये 3 देश सहयोग कर देते हैं पाकिस्तान को, इसलिए पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में नहीं जा पाता। हालांकि हमारी कोशिश रही है कि पाकिस्तान जो आतंकिया, आतंकवादियों के खिलाफ काम नहीं कर रहा है, इसके कारण पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में शामिल किया जाए, लेकिन चीन, तुर्की और मलेशिया पाकिस्तान को सपोर्ट कर देता है। अब देखो हम बेसिक में देखते हैं कि आखिर एफ ए टी एफ क्या होता है, राइट।
एफएटीएफ का फुल फॉर्म होता है financial action task force. Headquarter कहाँ है? पेरिस में। एफएटीएफ की स्थापना 1989 में जी सेवन के द्वारा किया गया था। जी सेवन देश के द्वारा 1989 में एफएटीएफ की स्थापना किया गया था। हेडक्वार्टर पेरिस में है। एफएटीएफ का जो शुरुआती मकसद है, जब एफएटीएफ की स्थापना हुई तो इसका सिर्फ एकमात्र मकसद था और वह था मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना। लेकिन 2001 में अमेरिका में आतंकवादी हमला होता है, 9/11 का हमला होता है, और उसके बाद एफएटीएफ में एक और पार्ट जुड़ गया और यह जुड़ गया टेरर फंडिंग को रोकना। यानी एफएटीएफ जो है अभी जो काम कर रहा है वो दो चीज़ों के लिए काम कर रहा है, एक तो मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए काम कर रहा है और दूसरा टेरर फंडिंग को रोकने के लिए काम कर रहा है। एफएटीएफ के टोटल 39 मेंबर हैं, सैंतीस सदस्य हैं, जिस सॉरी 39 सदस्य हैं, जिसमें 37 जो है देश सदस्य है इसका, 37 देश एफएटीएफ का सदस्य है और दो संगठन इसका सदस्य है, टोटल 39 इसके सदस्य हैं। जो दो संगठन इसके सदस्य हैं उसका नाम याद रख लेना, एक तो यूरोपीय कमीशन है, दूसरा है Gulf Cooperation Council, right. Bharat 2010 में एफएटीएफ का सदस्य बना, पाकिस्तान एफएटीएफ का सदस्य नहीं है, इंडोनेशिया इसमें पर्यवेक्षक के तौर पे शामिल है और सऊदी अरब को 2019 में इसका सदस्य बना दिया गया। एफएटीएफ की एफएटीएफ की तरफ से दो लिस्ट जारी किया जाता है, एक ग्रे लिस्ट हो गया, एक ब्लैक लिस्ट हो गया। जिन देशों को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में शामिल किया जाता है उनका मतलब होता है कि एफएटीएफ को इस देश पे संदेह है कि यह टेरर फंडिंग करने का काम करती है या मनी लॉन्ड्रिंग में काम करती है, राइट। तो ग्रे लिस्ट का मतलब होता है, जैसे मान लो पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में अगर शामिल है तो पाकिस्तान को अगर लोन चाहिए वर्ल्ड बैंक से, एक तो वर्ल्ड बैंक मुश्किल से पाकिस्तान को लोन देगा, और पाकिस्तान को अगर लोन देता है तो उसके बाद पाकिस्तान को एक एक डॉलर का हिसाब देना होगा कि पाकिस्तान ने पैसा कहाँ इन्वेस्ट किया। ऐसा तो नहीं वर्ल्ड बैंक से लोन लेकर पाकिस्तान ने उस पैसा को यूज टेरर फंडिंग के लिए कर दिया, आतंकवादियों को वित्त पोषण के लिए कर दिया। इसलिए एक एक डॉलर का हिसाब वर्ल्ड बैंक को देना होगा अगर ग्रे लिस्ट, ग्रे लिस्ट में शामिल है। लेकिन अगर ब्लैक लिस्ट में शामिल है तो फिर तो वर्ल्ड बैंक या अंतर्राष्ट्रीय संगठन पाकिस्तान को लोन देगा ही नहीं, राइट। तो पाकिस्तान जो है 2018 में एफएटीएफ के ग्रे लिस्ट में शामिल हुआ। शामिल होने के साथ ही पाकिस्तान को 27 पॉइंट दिया गया। इस 27 पॉइंट पे काम कीजिए, पाकिस्तान ने 21 पॉइंट पे काम किया है, 6 पॉइंट पे पाकिस्तान ने काम नहीं किया है। और ये 6 पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट, जिसमें आतंकवादियों के वित्त पोषण वगैरह शामिल है।
देखो, भूजल बर्बाद करने को हो सकती है पाँच साल तक की सज़ा, राइट। ग्राउंड वाटर काफ़ी महत्वपूर्ण है। ग्राउंड वाटर जो है कम हो रहा है देश में। नीति आयोग का एक आयोग एक जो है रिपोर्ट आया था। नीति आयोग को रिपोर्ट में कहा गया है कि 2020 में दिल्ली जैसे शहरों में ग्राउंड वाटर समाप्त हो जाएगा। और इसके बाद नीति आयोग जगी और नीति आयोग ने एक योजना लेकर नीति आयोग आई थी, या मैं कहूँ सरकार ने एक योजना लेकर आई थी जिसका नाम था अटल भूजल परियोजना। अटल भूजल परियोजना जो है सरकार के द्वारा एक मिशन लाया गया था जिसका मूल मकसद था कि ग्राउंड वाटर को किस तरह से इनरिच किया जाए, उसके लिए काम करना। तो इसी संदर्भ में आप देख सकते हैं कि केंद्रीय भूजल प्राधिकरण के द्वारा जो है अब ऐसा डिसीजन लिया जा रहा है कि जो ग्राउंड वाटर को बर्बाद करने का काम करेगा उसे पाँच वर्ष की सज़ा या एक लाख रुपए तक का जुर्माना या दोनों हो सकता है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? इसका एकमात्र मकसद है कि ग्राउंड वाटर के जो एक्सेस दोहन होता है उसको रोकना। अब देखो, केंद्रीय भूजल बोर्ड की एक रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट के तहत मानसून पूर्व देश में सामान्य तौर पे पाँच से दस मीटर की गहराई में पानी निकलता था। इसमें दिल्ली, चंडीगढ़, गुजरात, दिल्ली, चंडीगढ़ और राजस्थान के कुछ क्षेत्र शामिल थे जहां 40 मीटर पे पानी निकलता था। देश की सबसे अधिक गहराई जो है वो बीकानेर में लगभग 130 मीटर से अधिक पे पानी निकलता है। देश में जो ग्राउंड वाटर है उसका सबसे अधिक उपयोग पचासी परसेंट उसका उपयोग खेती में होता है, राइट। आप देखते होंगे घर में, घर में भी आदमी नहाने में नॉर्मली क्या होता है कि कई बाल्टी पानी खर्च कर देते हैं। इस तरह से घर में भी आप पानी का खपत काफ़ी होता है। उसके बाद जो है कृषि में काफ़ी पानी का खपत होता है। तो एक्सेस वाटर को किस तरह से खपत होने से रोकना चाहिए, इसके लिए जो है अटल भूजल परियोजना आया था और इसके लिए जो है सरकार ये कदम उठा रही है। केंद्रीय भूजल प्राधिकरण जो है ये कदम उठा रहा है कि पाँच वर्ष की सज़ा या एक साल की जेल, एक, एक लाख रुपए जुर्माना या दोनों, पाँच वर्ष की सज़ा, एक लाख रुपए जुर्माना या दोनों का प्रोविजन किया जा रहा। देखो एक कीट है, इसके बारे में मैंने डिस्कस किया था, I think मई वगैरह में, मई या जून में मैंने डिस्कस किया था। फेलुदा नाम के एक कीट है जो भारत के द्वारा, भारत में निर्मित है, ये किट है। इस फेलुदा कीट के जांच करने का रास्ता साफ हो गया। ये जो फेलुदा किट है ये कोरोना की जांच करेगी और एक घंटे में ये रिपोर्ट देने का काम करेगी। ये क्रिस्पर कैस टेक्नोलॉजी पे काम करती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है और यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है क्रिस्पर कैस।
फेलुदा जो नाम दिया गया वो सत्यजीत रे की मूवी में जासूसी किरदार निभाने वाले का नाम था फेलुदा, और उसी के नाम पे ये जो कोरोना किट है उसका नाम फेलुदा दिया गया। तो बस इतना याद रख लेना, कोरोना किट है फेलुदा, जो एक घंटे में जांच करके बता देंगे कि आपको कोरोना है या नहीं। टू प्लस टू वार्ता होने वाली है और इस वार्ता में एलएसी का मुद्दा जरूर उठेगा। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो भारत और चीन के साथ सीमा होती है वहाँ का मुद्दा उठ सकता है। तो देखो ये जो टू प्लस टू वार्ता होगा काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, जो छब्बीस सत्ताईस अक्टूबर को होगा। इसके लिए अमेरिका के रक्षा मंत्री और अमेरिका के विदेश मंत्री भारत आ रहे हैं। तो जो भी होगा हमारी नज़र उस पर गड़ी रहेगी, जैसा भी डिसीजन लिया जाएगा हम डिटेल से एनालिसिस करेंगे और उस समय में भारत और अमेरिका के संबंधों के बारे में भी डिस्कस हम करेंगे। और उसके बाद देखना आपको तीन चार दिन लगातार इसी टॉपिक पे एडिटोरियल भी मिल जाएगा। एंटी शिप मिसाइल से सटीक सटीक निशाना लगा डुबोया जहाज। देखो हो क्या रहा है, चीन से जैसे चीन से युद्ध जैसी कंडीशन भारत की है, तो ऐसे कंडीशन में चीन भी अपने यहाँ युद्धाभ्यास कर रहा, इंडिया भी अपने यहाँ युद्धाभ्यास कर रहा, राइट, युद्ध का अभ्यास कर रहा है और चीन को इंडिया शो करने का कोशिश कर रहा है कि हम युद्ध से हम तैयार हैं, जब भी आप युद्ध करना चाहें भारत पूरी तरह से युद्ध के लिए तैयार हैं। और उसी के संदर्भ में इस न्यूज़ को आप देख सकते हैं कि एक जो है आईएनएस प्रबल है, आईएनएस प्रबल के द्वारा एक मिसाइल जो है दूसरे शिप पे जो है छोड़ा गया और ये शिप जो है तुरंत के तुरंत जो है नष्ट हो गई, डूब के समुद्र में चली गई, नष्ट हो गई। तो इसलिए इसे कहा जाता है एंटी शिप मिसाइल। एक शिप पे एक जो जहाज़ है, इस जहाज़ पे एक मिसाइल, जहाज़ से ही इस मिसाइल को छोड़ा जाता है। आईएनएस प्रबल जो जहाज़ है, जो शिप है, उसी से ये मिसाइल छोड़ा गया और दूसरा जो है शिप को ये तुरंत ही नष्ट करने का काम करती है। तो खास करके नौसेना के लिए काफ़ी यूजफुल है, जब भी नौसैनिक वार होगा ये काफ़ी काम देगा। तो बस आपको जो है नज़र रखना है कि कौन से मिसाइल का परीक्षण किया गया, उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए। जैसे कल हमने नाग के बारे में डिस्कस किया गया, तो जो मिसाइल का परीक्षण होगा उसके बारे में बेसिक जानकारी आपको होना चाहिए।
देखो, इस न्यूज़ के बारे में हमने डिस्कस किया था कि श्री कृष्ण जन्मस्थान के जिस भाग पे आज भव्य मंदिर है वहाँ कभी ऊंचे ऊंचे टीले थे। यह पूरा स्थान कटरा केशव देव टीला के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे काफ़ी मूर्ति निकली है। आपको याद होगा तीन से चार दिन पहले हमने डिस्कस किया था कि ये जो स्थान है केशव देव टीला, यहाँ पे तीन चार जो प्रसिद्ध इतिहासकार आए हैं, टर्नियर जिसमें है एक वो आया है, मोहम्मद गजनवी के साथ जो है कुछ इतिहासकार आए थे वो यहाँ पे आए थे और उन्होंने इसकी सुंदरता का बखान अपने यात्रा वृत्तांत में किया था। अब देखो, बोधघाट परियोजना के विरोध के लिए हर घर से वसूल रहे हैं पाँच सौ रुपया। तो बोधघाट परियोजना जो है दांतेवाड़ा जिला में है। दांतेवाड़ा जिला जो है नक्सली के लिए प्रसिद्ध जिला है, छत्तीसगढ़ का जिला है। तो यहाँ पे इंद्रावती नदी पे एक परियोजना बनने वाली है जो पैंतीस वर्ष से लंबित परियोजना है और ये परियोजना बन जाएगी तो काफ़ी लाभ होगा, काफ़ी गांव को, तीन सौ उनसठ गांव को जो है लाभ होगा। लेकिन वहाँ के स्थानीय लोग इस परियोजना का विरोध कर रहे हैं। तो यहाँ दो बातों की जानकारी आपको होना चाहिए। एक तो बोधघाट परियोजना किस नदी पे निर्मित होने की बात चल रही है, तो वो है इंद्रावती नदी पे, और दूसरा है इंद्रावती नदी के बारे में जानकारी होना चाहिए। बोधघाट परियोजना किस नदी पे बन रहा है, कहाँ पे है, इसकी जानकारी होना चाहिए। छत्तीसगढ़ में यह है, इंद्रावती नदी पे बन रहा है। और दूसरा इंद्रावती नदी के बारे में बेसिक जानकारी हम प्राप्त करेंगे। इंद्रावती नदी मध्य भारत की एक बड़ी नदी है, गोदावरी की एक सहायक नदी है, राइट। इसका उद्गम जो है उड़ीसा के कालाहांडी जिले से होता है। उड़ीसा के कालाहांडी जिले से इसकी उद्गम होती है। तीन सौ नब्बे किलोमीटर लंबी नदी है और प्रमुख रूप से छत्तीसगढ़ राज्य के दांतेवाड़ा जिला में यह प्रभावित होता है। और दांतेवाड़ा जिला के भद्रकाली में इंद्रावती नदी मिल जाती है किसमें, गोदावरी नदी में। तो बेसिक इतना इन्फॉर्मेशन है जो आपको जानकारी होना चाहिए। साथ ही साथ बोधघाट परियोजना कहाँ पे है, तो छत्तीसगढ़ के इंद्रावती नदी पे निर्मित होने वाली है। ओके, कुपोषण से आज कुपोषण के बारे में डिटेल से एनालिसिस करेंगे, तो जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है आप नोट कर सकते हैं, नोट कर लेना। सबसे पहले तो ये जानो कि एडिटोरियल क्यों आया। ये एडिटोरियल आने का सबसे मेन रीज़न है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है रिपोर्ट जारी हुआ और इस रिपोर्ट में भारत का स्थान नाइन्टी फोर्थ बताया गया।
भारत जो है साउथ एशिया में भी काफ़ी पिछड़ा चल रहा है। कुपोषण में भारत जो है पचहत्तर वर्ष से अच्छा काम नहीं कर पाया। आज़ादी के पचहत्तर वर्ष से लेकर अभी तक भारत में कुपोषण की समस्या बनी हुई है और इतनी बनी हुई है कि विश्व के सबसे खराब देशों में हमारे स्थान आता है। तो इसका क्या रीज़न है, हम डिटेल से एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले तो कुपोषण, अंग्रेजी में इसे माल न्यूट्रिशन कहा जाता है। तो कुपोषण वह अवस्था होता है, वह अवस्था होता है जिसमें पोषक सॉरी पौष्टिक पदार्थ भोजन अव्यवस्थित रूप से लेने के कारण शरीर को पूरा पोषण नहीं मिल पाता। जैसे मान लो कि एक बच्चा है और वो बच्चा आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने के लिए आता है, आंगनबाड़ी केंद्र में उसे मिड डे मील मिलता है, तो क्यों नहीं उसका कुपोषण दूर हो जाता? फिर भी मतलब मिड डे मील खाने के बाद भी उसमें कुपोषण की शिकायत क्यों है? इसका मतलब है कि उस भोजन में जो है प्रोटीन की कमी है, उस भोजन में जो है मिनरल्स की कमी है, उस भोजन में जो फाइबर की कमी है, राइट। तो यानी पोषण युक्त खाना उसको नहीं मिलता है, इसलिए वो कुपोषण का शिकार है। अब देखो, वैश्विक भूख सूचकांक 2020 में भारत का स्थान 94th है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की 14% आबादी अल्पपोषित है, अंडर न्यूट्रिशन है। बौनेपन की दर 37.4% है और बाल मृत्यु दर में थोड़ा सुधार हुआ है, बावजूद ये 3.7% है। अब देखो, 2017-18 में राष्ट्रीय पोषण मिशन सरकार लेके आई थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट मिशन है और इसका चार इंपॉर्टेंट टारगेट है। पहला टारगेट है कि कुपोषण और जन्म लेने समय बच्चों के वजन कम होने की समस्या को 2% कम करना। कुपोषण यानी अंडर न्यूट्रिशन को, अंडर न्यूट्रिशन को प्रत्येक वर्ष 2% कम करना। और जो है चाइल्ड वेस्टिंग, क्या होता है चाइल्ड वेस्टिंग? जब उम्र बढ़ने के अनुपात में बच्चों का वजन नहीं बढ़ पाता है तो उसे कहा जाता है चाइल्ड वेस्टिंग। तो चाइल्ड वेस्टिंग इसको 2% कम करना। तो अंडर न्यूट्रिशन प्रत्येक वर्ष 2% करना, कम करना और चाइल्ड वेस्टिंग को प्रत्येक वर्ष 2% कम करना। साथ ही साथ चाइल्ड स्टंटिंग, बच्चे का उम्र बढ़ने के अनुपात में उसका हाइट नहीं बढ़ पाता है, उसकी समस्या को कहा जाता है चाइल्ड स्टंटिंग की समस्या, लंबाई कम बढ़ने की समस्या, राइट। तो चाइल्ड स्टंटिंग भी प्रत्येक वर्ष 2% कम करना। देखो, कुपोषण में भारत में जो सबसे अधिक कुपोषित बच्चे हैं उसमें सबसे अधिक जो शिकार हैं वो स्टंटिंग के शिकार हैं। 38.4% बच्चे जो हैं स्टंटिंग के शिकार हैं। यह कहा रिपोर्ट है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अनुसार। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अनुसार भारत में 30.4% बच्चे जो हैं वो चाइल्ड स्टंटिंग का शिकार हैं। 38% बच्चे सोचो चाइल्ड स्टंटिंग का शिकार हैं। उसके बाद एनीमिया प्रत्येक वर्ष 3% कम करना। तो चार लक्ष्य मैंने बताया राष्ट्रीय पोषण मिशन का। पहला लक्ष्य है अंडर न्यूट्रिशन को 2% प्रत्येक वर्ष कम करना। दूसरा है स्टंटिंग को प्रत्येक वर्ष 2% कम करना। तीसरा है वेस्टिंग को प्रत्येक वर्ष 2% कम करना। और चौथा है एनीमिया। एनीमिया क्या होता है? महिलाओं, बच्चियों में, किशोरियों में जो है खून की कमी होती है, उसे कहा जाता है एनीमिया। इसे भी प्रत्येक वर्ष 3% कम करना। तो चार लक्ष्य लिख लेना। अब देखो इसे चरणबद्ध तरीके से लागू किया गया। 2017-18 में 315 जिले में, 18-19 में 235 जिले में और 19-20 में शेष जिले में इसको कवर किया जाएगा। अब देखो भारत में पोषण, भारत में आबादी का एक बड़ा हिस्सा भूख, कुपोषण और पोषण संबंधी कमियों से ग्रस्त है। एक रिपोर्ट आया था, इस रिपोर्ट का नाम भी अगर होगा तो लिख लेना, Adolescence diet and nutrition growing well in changing world 2020 report है, यूनिसेफ की ये रिपोर्ट है। इसके अनुसार भारत में 80% से अधिक किशोर जो है छिपी हुई भूख की समस्या से ग्रसित हैं। क्या होता है छिपा हुआ भूख, राइट? छिपी हुई भूख क्या होता है? जब लोगों द्वारा खाए जाने वाला भोजन की गुणवत्ता उसके शरीर के लिए पर्याप्त पोषक की आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाता है तो उसे कहा जाता है छिपी हुई भूख। यानी आप और हम जो खाना खाते हैं, चावल खाते हैं, दाल खाते हैं या अन्य चीज़ खाते हैं, उस खाना में क्या पर्याप्त पोषक तत्व है? क्या हमारे शरीर को जो प्रत्येक दिन प्रोटीन की आवश्यकता है क्या उसमें है? क्या हमारे शरीर को जो प्रत्येक दिन फाइबर की आवश्यकता है क्या उसमें है? तो नहीं है। इसलिए भारत के कहा जाता है 80% युवाओं में पोषण तत्व की आवश्यकता, छिपी हुई भूख से ग्रसित है वो, यानी उसके खाने में पर्याप्त न्यूट्रिशन नहीं है। अब देखो मैं एक और आपको दिखाता हूँ सरकारी पहल। सरकार क्या क्या कर रही है? तो मध्याह्न भोजन योजना सरकार ला रही है, मिड डे मील परियोजना ला रही है। दूसरा सरकार कर रही है कि इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम सरकार लेकर आ रही है, यानी आंगनबाड़ियों के द्वारा संचालित होती है यह, जिसमें बच्चियों के लिए, गर्भवती महिलाओं के लिए पोषण संबंधित कार्यक्रम चलाए जाते हैं।
उसके बाद सरकार नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट लेकर सरकार आई है। उसके बाद सरकार जो है बायो फोर्टिफिकेशन, सबसे इंपॉर्टेंट देखो मैं जो आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ वो है बायो फोर्टिफिकेशन। क्या होता है बायो फोर्टिफिकेशन? आज से कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने सत्रह बायो फोर्टिफाइड क्रॉप की जो है चर्चा की थी। उसका तस्वीर मैंने अपने व्हाट्सएप पे शेयर किया था, सॉरी टेलीग्राम पे शेयर किया था, जा करके देख लेना आप। तो बायो फोर्टिफाइड क्रॉप क्या होता है? मान लो ऐसा धान जो है बनाया जाए, ऐसा धान बनाया जाए, ऐसा धान उगाया जाए जिसमें जितना भी मिनरल्स है सारा मिनरल्स हो, ऐसा दाल उगाया जाए जिसमें जितना मिनरल्स हो सारा मिनरल्स हो, ऐसा सब्जी उगाया जाए जिसमें जितना मिनरल्स चाहिए सारा मिनरल्स हो। तो इस तरह से जो नई किस्म की, समझे, धान हो, नई किस्म की जो फसल है उसको क्रिएट करने का जो प्रोसेस होता है या क्रिएट जो प्रोसेस होता है, ऐसा जो धान क्रिएट धान होता है उसको कहा जाता है बायोफोर्टिफाइड। मैं दिखा देता हूँ आपको। ओके, देखो ये शेयर किया था मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने सत्रह बायोफोर्टिफाइड क्रॉप की जो है देश को समर्पित किया था। अब देखो मान लो ये धान है, सी आर तीन सौ पंद्रह धान है, इसमें सारे जो है पोषक तत्व हैं। अब देखो छिपी हुई भूख की हमने चर्चा किया था। अब इस धान को मान लो मिड डे मील परियोजना में अगर बच्चों को खिलाया जाएगा तो जिन बच्चों को ये धान खिलाया जाएगा उसको पोषण की कमी नहीं होगी, उसको अंडर न्यूट्रिशन की कमी नहीं होगी, उसको कुपोषण की कमी नहीं होगी, सारा का सारा समस्या दूर हो जाएगा। तो इसका जो सबसे बड़ा ऑल्टरनेट है कुपोषण को दूर करने का सबसे बड़ा ऑल्टरनेट है कि बायो फोर्टिफाइड क्रॉप पे काम करें। देखो जब हरित क्रांति आई थी तो हरित क्रांति का मकसद जो था भारत में वो था कि खाद्यान्न को बढ़ाना। लोगों के पास खाद्यान्न खाने के लिए ही नहीं था उस समय में, तो खाद्यान्न को बढ़ाना उसका सबसे बड़ा टारगेट था। गेहूं हम आयात करते थे, अमेरिका से आयात करते थे और अमेरिका हमें गेहूं देने से मना कर रहा था। इसके बाद हमने हरित क्रांति लाई थी नाइनटीन सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट में, उन्नीस सौ साठ के दशक में आया था। इससे क्या हुआ कि गेहूं की पैदावार बढ़ी, लोगों के पास खाने के लिए पर्याप्त भोजन आए। हरित क्रांति का सबसे बड़ा फायदा हुआ है कि लोगों के पास खाने के लिए पर्याप्त भोजन आए, लेकिन वो खाने का जो भोजन था उसमें उचित मिनरल का अभाव था और यही कारण है कि कुपोषण की समस्या बढ़ी है, राइट। उसी समय में अगर इस बात पे भी ध्यान दिया जाता है कि हम जो फूड निर्मित कर रहे हैं उस फूड में कुपोषण भी साथ में ऐड किया जाए या बायोफोर्टिफाइड फूड को ऐड किया जाए तो कुपोषण की समस्या आज नहीं होती है।
अब देखो कुछ सुझाव दिया जा सकता है, कुपोषण को दूर करने के लिए सुझाव दिया जा सकता है। पहला सुझाव है कि गरीबों और स्कूली बच्चों के लिए मौजूद राशन जो है आवश्यक पोषक तत्वों को शामिल किया जाए। जो मैंने चर्चा किया अभी आपके साथ कि जो भोजन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं पीडीएस के माध्यम से आप भोजन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, नेशनल फूड सिक्योरिटी के माध्यम से सरकार भोजन डिस्ट्रीब्यूट करती है, मिड डे मील के माध्यम से सरकार भोजन डिस्ट्रीब्यूट करती है, तो उन सभी में आवश्यक पोषक तत्व शामिल हो, बायो फोर्टिफाइड क्रॉप हो वो। इसी तरह से गरीब या बच्चों को दिया जाने वाला भोजन में पालक हो, अन्य हरे सब्जी हो, फल हो, मटर हो, गाजर हो, टमाटर हो, आलू हो, दूध हो, दही हो, अंडा हो, ओमेगा थ्री हो, सिक्स फैटी एसिड हो, ये सारे के सारे शामिल होना चाहिए उसमें। अब देखो विटामिन डी और कैल्शियम के अलावा अन्य सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे हो गया आयरन हो गया, जिंक हो गया, आयोडीन हो गया, ये सारे के सारे पूर्ण भोजन तत्व गरीबों को उपलब्ध करवाया जाना चाहिए ताकि किसी भी संक्रमण के खिलाफ उसके शरीर विकसित हो सके, रोग प्रतिरोधक क्षमता उसमें डेवलप हो सके। इसलिए हर एक न्यूट्रिशन पे हमें काम करना होगा। अब देखो अन्य है कि सरकार चिकित्सक, सार्वजनिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ से परामर्श करके मुफ्त में विटामिन डी, अन्य विटामिन और कैल्शियम की आपूर्ति सुनिश्चित करें। और साथ ही साथ एक इम्पॉर्टेंट चर्चा देश भर में है, समुद्री शैवाल, राइट, सी फूड। सी फूड पे लोग काफ़ी काम कर रहा है। सी फूड क्या हो रहा है, जो समुद्री शैवाल के रूप में भी हम इसे जानते हैं या सी फूड कह सकते हो आप इसे। इसमें सारे मिनरल्स होते हैं, सारे विटामिन होते हैं, खनिज होते हैं, आयोडीन होते हैं, ओमेगा फैटी एसिड होते हैं और इसका धीरे धीरे व्यापार बढ़ रहा है भारत में भी। भारत में भी लोग समुद्री शैवाल मंगा करके उसको खाने का कोशिश कर रहे हैं या खा रहे हैं। तो ये भी आपके कुपोषण को दूर करने में सहायक होगा। और ऐसा एक और एग्जाम्पल लिया जाता है, कहा जाता है कि विटामिन डी की कमी से भी बहुत सारे लोग जूझ रहे हैं, इसलिए प्रत्येक दिन 20 से 30 मिनट धूप में खड़ा रहना चाहिए, राइट। शारीरिक व्यायाम करना चाहिए, खेल को प्रोत्साहित करना चाहिए, तभी जा कर के हम कुपोषण से लड़ पाएंगे, हमारा देश कुपोषण से लड़ पाएगा। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि कुपोषण के बारे में जो हमने डिस्कस किया वो पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट सेक्शन में डाल दें। देखो किसानों को आर्थिक आज़ादी देने की पहल, राइट। राइटर के बारे में जब भी एडिटोरियल पढ़ो आप राइटर के बारे में ज़रूर पढ़ लो कि राइटर कौन है। तो इसके जो राइटर हैं वो भाजपा के सदस्य हैं।
और भाजपा के सदस्य हैं, जाहिर सी बात है कि इन्होंने जो कृषि एक्ट आया था उस कृषि एक्ट में सरकार की बड़ाई कर रहे होंगे, राइट। इसी तरह से कांग्रेस का अगर राइटर यहाँ पे लिखेगा कोई एडिटोरियल तो वो क्या करेगा कि सरकार के कदम की आलोचना करेगा। लेकिन एज ए यूपीएससी एस्पायरेंट हमें सामंजस्य बैठाने की ज़रूरत है। हम दोनों के बीच में सामंजस्य बैठाएंगे, क्या पॉजिटिव पॉइंट है क्या नेगेटिव पॉइंट है, दोनों क्लियर करेंगे आपका। देखो, तीन एक्ट पारित हुआ, इससे पहले ये अध्यादेश था, अध्यादेश के समय में भी हम चर्चा कर रहे थे। और ये तीन एक्ट जो पारित हुआ, पहला तो है कृषि उपज वाणिज्य व्यापार संवर्धन एवं सुविधा अधिनियम, दूसरा है मूल्य आश्वासन पे किसान समझौता, तीसरा है आवश्यक वस्तु अधिनियम। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि कृषि उपज वाणिज्य एवं व्यापार संवर्धन एवं सुविधा अधिनियम 2020, साधारण शब्दों में इसे कहा जाता है मंडी एक्ट में संशोधन, एपीएमसी एक्ट में संशोधन। वर्तमान में किसान अपने उपज की बिक्री में कई प्रकार की चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। किसानों के लिए अधिसूचित कृषि बाजार जो है एपीएमसी जिसको कहा जाता है, के बाहर अपने उपज की बिक्री पे प्रतिबंध लगाया गया। जैसे मान लो होता क्या था कि एक मंडी होती थी प्रत्येक राज्य में, किसान जो अपने उत्पादन तैयार किया, मान लो किसान ने गेहूं तैयार किया तो उस गेहूं को इसी मंडी में आकर के किसान बेचेगा, ये किसान बाध्यता। अब क्या किया गया है, इस अध्यादेश के माध्यम से, सॉरी इस एक्ट के माध्यम से किसान की बाध्यता समाप्त की गई है। किसान मंडी में भी बेच सकता है, मंडी से बाहर भी बेच सकता है, किसान उसको विदेश में भी बेच सकता है, किसान उसको ऑनलाइन माध्यम से भी बेच सकता है, किसान जैसे बेचना चाहे बेचे, किसान की बाध्यता समाप्त हो गई कि वो सिर्फ मंडी में बेचेगा। तो अब इसका लाभ क्या है? सबसे पहला लाभ है कि इस अधिनियम के माध्यम से नए पारिस्थितिक तंत्र की स्थापना में सहायता मिलेगी, जहां किसान और व्यापारी को कृषि उपज की खरीद और बिक्री के लिए अधिक उपलब्ध होंगे। आपने सुना होगा कि बिहार के मुजफ्फरपुर की लीची कहाँ बेची गई है, तो वो बेची गई है जर्मनी में, वो गई है आपको लंदन में। तो अब देखो, इस अधिनियम द्वारा राज्य कृषि उपज विपणन कानून के अधिसूचित यानी एपीएमसी एक्ट के तहत जो अधिसूचित मंडी है, उस मंडी के भौगोलिक भौतिक परिसर, जो मंडी का जो परिसर है, मंडी का जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र के बाहर इसको या तो राज्य की सीमा के बाहर या उसी राज्य में दूसरे जगह भी किसान अपने व्यापार को कर सकता है, अपने सामान को बेच सकता है, अपने उत्पाद को बेच सकता है।
इस अधिनियम में कृषि क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेडिंग को प्रस्ताव किया गया, यानी ई नेम के माध्यम से भी आप अपने सामान को बेच सकते हैं। जैसे मान लो मुजफ्फरपुर से जो किसान ने लीची बेचा वो जर्मनी में बेचा, वो कैसे बेचा होगा? उन्होंने ई इलेक्ट्रॉनिक्स माध्यम का यूज किया होगा, राइट। तभी तो जाकर के एक जगह से दूसरी जगह दूसरे देश में सामान किसान बेच रहा। अब देखो इससे क्या होगा कि मंडी में जो बिचौलिया है वो समाप्त हो जाएगा। अगर ये एडिटोरियल पढ़ोगे तो इसमें दिया हुआ है कि मंडी में जो बिचौलिया है, जो मिडल मैन है, वो समाप्त होगा। मंडी में जो उपकर देना होता था किसान को, जो टैक्स देना होता था, वो समाप्त हो जाएगा। इसी तरह से मंडी में जो भ्रष्टाचार था, भ्रष्टाचार भी समाप्त हो जाएगा, राइट। तो किसान को बहुत सारा जो है डिसएडवांटेज होता था, साथ ही साथ ये डिसएडवांटेज था जो मंडी की एवरेज दूरी है वो 500 किलोमीटर था। तो आप सोच के देखो, एक किसान अपने यहाँ मान लो अपने ट्रैक्टर पे पूरा का पूरा गेहूं लोड किया और उसको 500 किलोमीटर जा कर के मंडी में सामान बेचेगा, और मंडी में कितना भ्रष्टाचार का सामना करना पड़ता है ये सभी को पता था। तो ये सारी की सारी चीज़ें समाप्त हो गई। अब देखो मंडी के अलावा farm gate, warehouse, cold storage का व्यापार और निवेश बढ़ेगा, यानी नए नए लोग आएंगे, वो नया कोल्ड स्टोरेज बनाएंगे, नया फार्म हाउस बनाएंगे और वहाँ पे इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। किसानों को मंडी में कोई कर नहीं देना होगा और मंडी में व्याप्त करप्शन समाप्त होगा। तो ये तो पॉजिटिव पॉइंट है। अब नेगेटिव पॉइंट क्या है? नेगेटिव पॉइंट है कि किसान को स्थानीय बाजार में अपनी उमज, उपज को न्यूनतम समर्थन मूल्य पे बेचने से कोई खरीदार नहीं मिलता है, राइट। यानी जो है एमएसपी समाप्त हो सकता है, इस तरह का चर्चा किया गया। हालांकि सरकार के द्वारा स्पष्ट किया गया है कि एमएसपी जो है समाप्त नहीं किया जाएगा। दूसरा है कि अधिकांश किसान जो है वो छोटे और सीमांत किसान है और इसके पास अपनी उपज को दूर बाजार में बेचने की परिवहन के साधन नहीं होता। मान लो बिहार का किसान वो हरियाणा में अपने सामान को बेचना चाहता है, तो उसके पास ट्रांसपोर्टेशन का अभाव है कि कैसे वो अपने सामान को दूसरे राज्य में बेच पाए, क्योंकि 86% जो है मार्जिनल और स्मॉल फार्मर है भारत में, 86% छोटे और सीमांत किसान भारत में है। राज्य को राजस्व का नुकसान होगा, सबसे बड़ा point. APMC act, APMC act के तहत मंडी बनाई, किसने बनाया? राज्य सरकार ने बनाया। कृषि जो है राज्य सूची का विषय, यानी जो है मंडी जो है ये भी राज्य सूची का एक पार्ट हो गया, राज्य सूची का विषय हो गया। अब क्या होता है कि यहाँ पे जो भी कारोबार होता था उसका टैक्स जो है राज्य सरकार को मिलता था।
अब देखो यहाँ पे राज्य सरकार को टैक्स मिलना बंद हो जाएगा, चूँकि मंडी से बाहर किसान आज़ाद है अपने सामान को बेचने के लिए, तो राज्य सरकार को टैक्स मिलना बंद हो जाएगा, इसलिए राज्य सरकार को राजस्व का नुकसान होगा। ये सबसे बड़ा पॉइंट है। और साथ ही साथ मैं एक बात और बता दूं आपको कि ऐसा कहा जाता है कि जिस तरह से मान लो एजुकेशन के लिए सरकार ने न्यू एजुकेशन सरकार पॉलिसी लेकर आई है, तो सरकार न्यू एजुकेशन पॉलिसी से पहले पूरे राज्यों से कंसल्ट किया, हर एक जगह उन्होंने कंसल्ट किया, उसके बाद इस पॉलिसी का निर्माण किया, इसलिए लोग इसका विरोध नहीं कर रहे हैं। लेकिन सरकार ने एग्रीकल्चर बिल लाई सरकार, और बहुत बड़ा रिफॉर्म्स है मेरे अनुसार से यह जो है हरित क्रांति के बाद सबसे बड़ा रिफॉर्म्स है। बावजूद इसको उन्होंने सरकार ने, केंद्र सरकार ने राज्यों से कंसल्ट नहीं किया कि हम इस बिल को लाने वाले हैं, तो ये भी विरोध का एक कारण है। अब देखो सरकार का पक्ष क्या है, सरकार का कहना है कि ना तो सरकार मंडी समाप्त कर रही है, ना सरकार एमएसपी समाप्त कर रही है, और ना ही सरकार सरकारी खरीद समाप्त कर रही है। यानी सरकारी खरीद जो होता है, जो एफसीआई खरीद करती है, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे एफसीआई के द्वारा खरीदा जाता है, गेहूं, चावल या अन्य चीज़ खरीदा जाता है, उसको सरकार समाप्त नहीं करने वाली है। ये सरकार का स्पष्ट तौर पे कहना। अब देखो दूसरा जो संशोधन किया गया वो किया गया है आवश्यक वस्तु अधिनियम नाइन उन्नीस सौ पचपन में संशोधन किया गया है, और अब इसका नाम है आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम ट्वेंटी ट्वेंटी। अब देखो इसमें क्या किया गया है कि युद्ध और अकाल जैसी स्थिति को छोड़ दिया जाए तो उसके बाद दलहन, तिलहन, आलू, प्याज इत्यादि को आवश्यक सूची से हटा लिया गया। यानी युद्ध की स्थिति नहीं हो, आपदा की स्थिति नहीं, स्थिति नहीं हो, तो वैसे कंडीशन में आप जितना चाहे दलहन स्टोर कर सकते हैं, आप जितना चाहे आलू स्टोर कर सकते हैं, आप जितना चाहे प्याज स्टोर कर सकते हैं। कालाबाजारी को रोकने के लिए 1955 में आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 आया था और उसमें तय किया गया था कि एक आवश्यक सीमा तक ही कोई व्यक्ति किसी सामान को स्टोर करके रख सकता है, उस सीमा से अधिक कोई भी व्यक्ति किसी सामान को स्टोर करके नहीं रख पाएगा, राइट। लेकिन इस सीमा को हटा दिया गया है इस एक्ट के माध्यम से, यानी अब जितना चाहते हैं आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो इससे लाभ क्या होगा? इससे लाभ हुआ कि कृषि में निवेश को बढ़ावा मिलेगा और विशेषकर भंडारण में नया नया भंडारण का स्टोर क्रिएट होगा। लोग जो है एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट करना शुरू करेंगे, लोग कोल्ड स्टोरेज बनाना शुरू करेंगे। और इसका सबसे बड़ा ज़रूरत क्यों है कि लाखों टन अनाज प्रत्येक वर्ष सड़ जाते हैं। एफसीआई में आपने देखा होगा कि लाखों टन अनाज प्रत्येक वर्ष सड़ जाते हैं, वो अनाज सड़ेगा नहीं, कोई ना कोई उसका खरीदार मिल जाएगा जो उसे स्टोर करके रख देगा किसी कोल्ड स्टोरेज में, और कोल्ड स्टोरेज का निर्माण अधिक से अधिक होगा।
कीमत में अस्थिरता आएगी और कृषि उत्पाद को नुकसान कम होगा और साथ ही साथ किसान की प्रबल फसल बर्बादी नहीं होगी और व्यापार इसे खरीद लेंगे। यानी जो एग्रीकल्चर का जो बर्बादी होता था, जो एफसीआई में लाखों टन अनाज सड़े रहते थे, उसकी बर्बादी अब नहीं होगी, व्यापारी इसे खरीद लेंगे। तो इसमें सबसे बड़ा हानि क्या है? देखो, इसमें सबसे बड़ा हानि है कि असामान्य स्थिति में कीमत काफ़ी बढ़ सकती है और बड़ी कंपनी भंडारण करेगी और बाजार पे नियंत्रण स्थापित करेगी, यानी मार्केट में मोनोपोली कायम हो सकता है। मान लो रिलायंस है, रिलायंस ने क्या किया कि पूरे के पूरे भारतवर्ष में जितना भी प्याज उत्पन्न हुआ हर एक प्याज को उन्होंने खरीद लिया, पूरे देश भर के प्याज को खरीद लिया। और पूरे देश भर के प्याज को खरीदने के बाद हो सकता है वो मार्केट में मोनोपोली स्थापित कर दें कि प्याज जो है किसी के पास नहीं है, तो ऐसे कंडीशन में प्याज सौ रुपये किलो से कम हम नहीं बेचेंगे, सौ रुपये से अधिक बेचेंगे, जिसको लेना है ले, जिसको नहीं लेना है नहीं ले। तो मार्केट में मोनोपोली कायम हो सकता है, इसका शक जरूर है हमें इस एक्ट में संशोधन के उपरांत। अब देखो तीसरा है क्या है, तीसरा है मूल्य आश्वासन पे किसान समझौता और कृषि सेवा अधिनियम 2020, इसे कहा गया कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। क्या होता है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग? कि जब कंपनी, जैसे मान लो आलू बनाने वाली चिप्स, आलू की चिप्स जो आती है लेस, तो लेस की कंपनी मान लो उसको क्या चाहिए, आलू चाहिए। अब वो आलू के लिए किसान के पास गई, किसान को कहा कि मैं आपको खनिज टेक्नोलॉजी देता हूँ, मैं आपको बीज देता हूँ, आप एक काम करें, इसका उपज करें आलू का, और जितना उपज आप करेंगे सारा का सारा मैं परचेज कर लूँगा। तो कंपनी के बीच में और किसान के बीच में जो समझौता होता है उसको कहा गया कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। अब देखो इसमें क्या है कि इसके माध्यम से किसान प्रत्यक्ष रूप से जो है विपणन से जुड़ेंगे। विपणन होता मतलब मार्केटिंग से किसान जुड़ेंगे, यानी अगर लेज बनेगा तो लेज में किसान का भी कंट्रीब्यूशन होगा और मध्यस्थ की भूमिका समाप्त हो जाएगी। जो मिडलमैन होते हैं, जो ब्रोकर होते हैं, उसकी भूमिका समाप्त हो जाएगी। कृषि उपज को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार पर पहुँचाने में आपूर्ति श्रृंखला के निर्माण और कृषि अवसंरचना के विकास में निजी क्षेत्र को निवेश मिलेगा, निजी क्षेत्र को बढ़ावा मिलेगा, राइट। साथ ही साथ एक और इम्पोर्टेंट प्रोविज़न किया गया है कि एसडीएम जो है, एसडीएम कोर्ट भी होता है, तो एसडीएम कोर्ट के द्वारा तीस दिन के भीतर समस्या का समाधान करना होगा। मान लो किसान और कंपनी के बीच में कोई डिस्प्यूट होता है, तो इस डिस्प्यूट को जो है तीस दिन के भीतर एसडीएम कोर्ट में समाधान करना होगा, राइट। और अगर किसी उत्पाद खरीद लिया, कंपनी ने किसान का उत्पाद खरीद लिया है, तो उसे तीन दिन के अंदर भुगतान करना होगा। ये सारी के सारी चर्चा यहाँ पे की गई है।
अब देखो इससे लाभ क्या होगा। लाभ ये होगा कि जिसके पास पाँच हेक्टेयर से कम ज़मीन है, 86% ऐसे किसान हैं, उसको लाभ होगा। कृषि में रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा मिलेगा, किसान को नियत नियमित रूप से भुगतान मिलेगा, खेत में परिवहन जैसी सुविधा मिलेगी। यानी किसान ने मान लो अपना आलू तैयार कर लिया तो कंपनी क्या करेगी कि गाड़ी डायरेक्टली किसान के खेत में भेज देगी और यहाँ से डायरेक्टली सामान उठा करके अपने फैक्ट्री में जाएगी, फैक्ट्री में लगाएगी। और किसान पे संशय समाप्त हो जाएगा कि किसान को एक संशय होता है कि उसने मान लो आलू तैयार किया है तो उसका आलू बिकेगा या नहीं बिकेगा। तो अब तो ये फिक्स हो गया कि किसान का आलू बिकेगा ही बिकेगा, क्योंकि ऑलरेडी उसका कॉन्ट्रैक्ट कंपनी के साथ हो गया। अब देखो इसमें लॉस क्या है। लॉस यह है कि कॉन्ट्रैक्ट में किसानों का पक्ष कमज़ोर होगा, राइट। क्यों? इसका दो तीन रीज़न हो सकता है कि एक रीज़न तो ये होगा कि कंपनी पैसा दे रहा है किसान को, कंपनी टेक्नोलॉजी दे रहा है किसान को, कंपनी जो है रिसर्च एंड डेवलपमेंट दे रहा है किसान को, तो ऐसे कंडीशन में किसानों का पक्ष कमज़ोर होगा। दूसरा कारण है कि किसान पढ़ा लिखा कम होता है, राइट। किसान पढ़ा लिखा कम होगा तो उसका जो है वैसे भी पक्ष कमज़ोर होगा। विवाद की स्थिति में व्यापारी को लाभ होगा। अगर विवाद होता है किसान और कंपनी के बीच में, मान लो एसडीएम कोर्ट में ही मैटर जाएगा, तो ऐसे कंडीशन में व्यापारी के पास अपना वकील होता है, किसान के पास क्या अपना वकील है? नहीं है। तो निश्चित तौर पे जो व्यापारी की जो स्थिति होगी, विवाद की कंडीशन में व्यापारी की स्थिति अच्छी होगी, किसान की स्थिति खराब होगी। उसका कारण है किसान पढ़ा लिखा नहीं है, किसान के पास अपना वकील नहीं होगा। अनुबंध कृषि में किसानों और कॉरपोरेट के मध्य समझौता करने की शक, समझौता करने की शक्ति से संबंधित है। इसमें किसान और अपनी पैदावार के लिए उचित मूल्य तय करने के कॉरपोरेट और बड़े व्यावसायिक प्रायोजकों के द्वारा समझौता करने में पर्याप्त रूप से सक्षम नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि किसान जो है, मान लो जो दाम तय होगा, मान लो कॉरपोरेट है और किसान है, कॉरपोरेट ने कहा कि आप जो है आलू उपज कीजिए, जो आलू का हम परचेज कर लेंगे। सवाल ये होता है कि इस आलू की जो कीमत है उस कीमत को तय कौन करेगा? तो ये जो कॉरपोरेट है यही तय करेंगे कि ये जो आलू आप उत्पन्न कीजिएगा उस आलू को हम दस रुपये प्रति किलो खरीदेंगे या पाँच रुपये प्रति किलो खरीदेंगे। तो ये जो तय करने का अधिकार होगा ये किसान का होगा, किसान का नहीं होगा, सॉरी कॉरपोरेट का होगा। तो ये हानि का पक्ष। देखो मैंने कोशिश किया है कि तीनों ही जो महत्वपूर्ण एक्ट पारित हुए हैं उसको आपके साथ डिस्कस करने का आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये तीनों ही पॉइंट या तीनों ही एक्ट क्लियर हो गया होगा कि उसका क्या पॉजिटिव पॉइंट है, क्या निगेटिव पॉइंट है, क्यों देश भर में आंदोलन हो रहे हैं और सरकार का क्या कहना।
यूनाइटेड नेशन पे खुद पढ़ लेना, ऑलरेडी हमने तीन चार बार डिस्कस किया है। संयुक्त राष्ट्र संघ में प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा संबोधन किया गया और प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा 26 सितंबर 2020 को संबोधन किया गया और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने यूनाइटेड नेशन में रिफॉर्म्स की बात की गई। तो जो हमने डिस्कस किया था यूनाइटेड नेशन रिफॉर्म्स के बात को लेकर के, उसी को पॉइंट को यहाँ पे आगे बढ़ाया गया है या उससे भी कम पॉइंट पे यहाँ पे बात किया गया, तो इसलिए मैं इस पर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। महंगाई काबू में आई तो साफ होगा सस्ते कर्ज का रास्ता। देखो यहाँ पे क्या है कि महंगाई जो है सात परसेंट तक बना हुआ। एमपीसी की मीटिंग हुई है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई है और महंगाई दर की उम्मीद जो है चार से छः परसेंट बीच रहती है, तो ब्याज दरों में और कटौती में कटौती का सस्ता रास्ता निकल सकता है। देखो मैं जो बताना चाहता हूँ आपको उस पर मैं चलता हूँ। सबसे पहला तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या है, एमपीसी कमेटी क्या है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है नीतिगत ब्याज दर का निर्धारण कर इसे उपयोगी और पारदर्शी बनाने के लिए जून 2016 में इसकी शुरुआत किया गया था। वित्त अधिनियम 2016 द्वारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अधिनियम 1934 में संशोधन किया गया ताकि मौद्रिक नीति समिति को वैधानिक और संस्थागत रूप प्रदान किया जा सके। एमपीसी पे डायरेक्टली यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा हुआ। एमपीसी यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी यानी मौद्रिक नीति समीक्षा नीति। मौद्रिक नीति समिति में छह सदस्य होते हैं, उसमें तीन सदस्य आरबीआई से होते हैं और तीन सरकार सदस्य जो है सरकार से होते हैं। टोटल छह सदस्य होता है, जिसमें तीन जो है आरबीआई से होता है और तीन जो है सरकार का होता है। तो तीन जो आरबीआई के सदस्य होते हैं उसमें एक सदस्य होता है आरबीआई गवर्नर, जो एमपीसी जो कमेटी होती है, मौद्रिक पॉलिसी कमेटी होती है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है, उसको लीड करता है, उसका नेतृत्व करता है। एमपीसी का हेड कौन होता है? आरबीआई गवर्नर होता है। और प्रत्येक दो महीने पे जो है इसकी मीटिंग होती है। इसका लक्ष्य क्या होता है? देखो उर्जित पटेल समिति बनी थी 2014 में, उर्जित पटेल समिति बनी थी। जब आरबीआई के गवर्नर रघुराम राजन थे तो उन्होंने उर्जित पटेल समिति बनाई थी और इसने इस समिति को बनाने का मकसद था कि महंगाई कितनी होनी चाहिए। महंगाई बहुत कम भी सही नहीं है, बहुत अधिक भी सही नहीं है। तो ऐसे में उर्जित पटेल समिति ने कहा था कि महंगाई की जो सबसे अच्छा मापदंड है वो फोर प्लस माइनस टू है।
यानी सीपीआई के आधार पे, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के आधार पे महंगाई जो है चार परसेंट होना चाहिए। चार परसेंट से दो परसेंट कम है तो भी चलेगा और दो परसेंट अधिक है तो भी चलेगा, लेकिन आइडल है चार परसेंट होना चाहिए। यानी कह सकते हो एक तरह से दो परसेंट से लेकर के छः परसेंट तक महंगाई होना चाहिए। अब देखो दो परसेंट से कम महंगाई होगा तो भी सही नहीं है, इकोनॉमी के लिए सही नहीं है। वो कैसे सही नहीं है कभी हम बाद में डिस्कस करेंगे। और छः परसेंट से अधिक महंगाई होगा ये भी सही नहीं है। तो वर्तमान में महंगाई अधिक चल रही है, सात परसेंट से अधिक महंगाई बनी हुई है। सरकार इसको कोशिश करके इसका काम करेगी, एमपीसी जो है कोशिश करके कम करेगी कि ये महंगाई छः परसेंट से कम हो जाए। चार परसेंट के अप्रॉक्स रहे लेकिन छः परसेंट से कम हो जाए तो भी चलेगा। तो एमपीसी की जो मीटिंग होती है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो मीटिंग होती है, उसमें महंगाई किस तरह से देश में कंट्रोल किया जाए इसको लेकर के चर्चा होती है। महंगाई चार परसेंट के आसपास बनी रहे कैसे, इसके लिए उसमें चर्चा होती है। और साथ ही साथ नीतिगत तय दर तय होता है, उसमें रेपो रेट कितना होना चाहिए ये सारा सारा तय होता है इसी मीटिंग में। सिंधु घाटी सभ्यता में ही रिवर भैंस को बनाया गया घरेलू पशु। देखो दो तरह का भैंस होता है, एक तो भैंस होता है रिवर टाइप भैंस जो नदी के पानी में रहना पसंद करता है, और दूसरा है दलदल भूमि पर रहने वाले भैंस। तो नदी के भूमि में रहने वाले भैंस सिंधु घाटी सभ्यता में ही उसको पालतू बनाया गया था। इसको एक बार देख सकते हैं। ओके, चलिए आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.